नमस्कार and welcome to all of you in global lookout. दोस्तों, अगर आप लोग को याद हो तो हाल में ही कुछ दिन पहले ही मैंने एक वीडियो बनाया था जिसमें मैंने बताया था कि हाल में जो india के प्राइम मिनिस्टर है मोदी जी, ये गए थे usa विजिट पे और वहाँ पर फिर इनकी जो मीटिंग हुई usa के प्रेसिडेंट के साथ वो ही, और उसके बाद फिर दोनों ही कंट्री ने मिलके, दोनों ही लीडर्स ने मिलके आप लोग कह सकते हो एक जॉइंट statement जो था वो रिलीज किया था, जिसमें पूरा ये बताया था कि किस किस एरिया में ये दोनों कंट्रीज काम करना चाहती हैं, किस किस चीज़ को लेके जो बातचीत है वो हुई थी। और इसी में अगर आप लोग देखो ना तो एक पूरा पैराग्राफ डेडिकेटेड था terrorism को लेके। इस पैराग्राफ में आप लोग देख सकते हो यहाँ पर कि क्लियरली ये बोला गया है Pakistan को, Pakistan का नाम लेके आप लोग कह सकते हो डायरेक्टली ये बोला गया था कि उसको इंश्योर करना चाहिए Pakistan द्वारा जो भी कंट्रोल टेरिटरी है, यानी कि इसमें पीओके भी आ गया जो कि Pakistan ने इलीगली ऑक्यूपाइड कर रखा है, उसके थ्रू terrorism फैलाने का जो काम है वो ना किया जाए। यानी कि Pakistan जिस टेरिटरी को कंट्रोल करता है वहाँ से terrorism फैलाने के लिए कोई भी एक्टिविटी ना की जाए, ये चीज़ Pakistan को इंश्योर करना चाहिए और ये चीज़ इस statement में आप लोग कह सकते हो कही गई थी। state visit पे आप लोग को पता होगा कि प्राइम मिनिस्टर मोदी जी जो थे वो गए थे usa, और देखो जो state visit होता है ये नाम, ये टर्म आप लोग ने हो सकता है इस विजिट के टाइम पे काफ़ी ज़्यादा सुना होगा। ये जो state visit होता है ये नॉर्मल विजिट से नॉर्मल आप लोग कह सकते हो कि जब एक लीडर दूसरे कंट्री में जाता है ना तो वो जो विजिट होती है उससे अलग होता है। state visit आपकी एक स्पेशल विजिट होता है, एक स्पेशल इन्विटेशन होता है। जो होस्ट कंट्री होती है, जैसे कि इस केस में usa था, इसके जो प्रेसिडेंट थे, जो लीडर होता है इस कंट्री का, वो इनविटेशन भेजता है दूसरे कंट्री के लीडर को जिसको वो इनवाइट करना चाहता है, और तब ये दूसरे कंट्री का जो लीडर होता है ये जाता है state visit पे और इसको कहा जाता है जो हम लोग ने बोला state visit. एक चीज़ तो ये हो जाती है कि state visit होती है जो उसके लिए पर्सनली इनविटेशन भेजना पड़ता है उस कंट्री के लीडर को, और दूसरा ये जो state visit होती है ना इसमें सेरेमोनियल एक्टिविटी, इसको सेलिब्रेशन की तरह आप लोग कह सकते हो ज़्यादा मनाया जाता है। इसको ऐसा समझा जा सकता है कि जो फॉरेन विजिट होती है किसी कंट्री के लीडर्स द्वारा, उसमें जो रैंक वन होगा ना उसको कहा जाएगा state visit. इसमें इक्कीस तोपों की सलामी, रेड कारपेट बिछाना, उसके बाद स्टेट डिनर हो गया, फिर नेशनल एंथम का एक्सचेंज करना, इस तरीके की बहुत सी एक्टिविटी, बहुत सी सेरेमोनियल एक्टिविटी जो होती है वो कराई जाती है। और एक तरीके से ये शो किया जाता है कि जो सामने वाली कंट्री है जिसको इन्वाइट किया गया है वो हमारे लिए यानी कि होस्ट कंट्री के लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। कहने का मतलब है हर जो विजिट होती है किसी लीडर की दूसरे कंट्री में वो state visit नहीं होती। और बाइडन का जो पूरा अब तक का आप लोग कह सकते हो कार्यकाल रहा है ना, इसमें सिर्फ दो ही मोदी जी से पहले जो state visit है वो हुआ है। सबसे पहले तो फ्रांस के जो प्रेसिडेंट थे इमैनुअल मैक्रोन, उनको state visit पे बुलाया गया था usa में। उसके बाद साउथ कोरिया के जो प्रेसिडेंट थे सुक योल, उनको बुलाया गया था और अब तीसरे नंबर पे फिर प्राइम मिनिस्टर मोदी जो है इनको बुलाया गया था। तो ये इतने कम नंबर है आप लोग कह सकते हो। इससे ये पता चलता है कि india आज के टाइम में usa के लिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, इस चीज को usa समझता है। और भी अगर मैं आप लोग को बताऊं ना तो टोटल india की तरफ से जितने लीडर state visit पे इनवाइट किए गए हैं usa की तरफ से, वो अगर आप लोग देखो तो अब तक सिर्फ दो ही ऐसे लीडर है जो कि इनवाइट किए। सबसे पहले तो प्रेसिडेंट एस राधा कृष्णा जी जो थे वो इनवाइट किए गए थे। उसके बाद अगर आप लोग देखो तो मनमोहन सिंह जी जो है वो इनवाइट किए गए थे usa में state visit पे। और फिर अब ये तीसरा आप लोग कह सकते हो मिस्टर मोदी जी जो है उनको इनवाइट किया गया था। और आप अगर आप लोग को याद हो तो एक टाइम ऐसा था जब मिस्टर मोदी को यानी हमारे प्राइम मिनिस्टर जो है इनको वीजा भी नहीं मिल रहा था usa का। ये जब गुजरात के चीफ मिनिस्टर थे तब usa ये जाना चाहते थे तो इनका जो वीजा था वो भी नहीं लगा था। और ये ऐसा बताया जा रहा था कि इन माइनॉरिटीज के खिलाफ जो दंगे हुए उसे रोकने में इनकैपेबल हो गए, इसलिए usa ने जो वीजा है इनको वो डिक्लाइन कर दिया था। और उसी शख्स को कुछ सालों बाद ऐसे state visit पे बुलाना, ये मैं कहूँगा एक बहुत ही ज़्यादा स्पेशल चीज़ जो है वो है। खैर ये तो चलो अलग चीज़ हो गई, state visit बार बार आ रहा था तो मैंने सोचा था इसके बारे में भी आप लोग को बता दूंगा। उसके अलावा अगर आप लोग देखो ना तो ये जो पूरा पैराग्राफ है जिसके बारे में हम लोग बात कर रहे हैं, जिसमें terrorism, क्रॉस बॉर्डर terrorism और बाकी ये जो ग्रुप्स हैं जो terrorism फैलाते हैं उनके बारे में बात की गई है, pakistan को भी इसमें टारगेट किया गया है। इन सब के अलावा देखो एक चीज़ यहाँ पर और भी ज़्यादा मेंशन है, इसमें ये कहा गया है कि दोनों ही कंट्री जो है ये चाहती है FATF जो है वो और भी काम करे, इस उन चीज़ों को आइडेंटिफाई करे जिसके थ्रू जो इसके standards है मनी लॉन्ड्रिंग और terrorism financing को कंट्रोल करने के लिए, इसको रोकने के लिए, वो और भी ज़्यादा सुधार किए जा सके और भी अच्छे से इम्प्लीमेंट किए जा सके। अब pakistan terrorism और FATF इन तीनों वर्ड का इस्तेमाल एक ही पैराग्राफ में, एक ही सेंटेंस में आप लोग कह सकते हो आ जाना। ये बात देखो यही इस पैराग्राफ तक नहीं ख़त्म हो जाती। हालांकि pakistan जो है उसने इस पूरे statement को जो india और usa ने जॉइंटली रिलीज किया इस, इसको सीरियस से नकार दिया और usa के जो एम्बेसडर है pakistan में उनको समन भी भेजा है। काफ़ी ज़्यादा इसके अगेंस्ट में आप लोग कह सकते हो कि प्रोटेस्ट शो किया जा रहा है pakistan की तरफ से, जिसके बाद usa भी थोड़ा थोड़ा बहुत मैं कहूँगा कि जो बैकफुट है उस पर आया है। usa ने कहा है कि हम लोग pakistan के साथ काम करना चाहते हैं, टेरर ग्रुप जो है, टेरर फाइनेंसिंग जो है इसको खराब करने के लिए। और साथ में फिर से usa ने यहाँ पर ये कह दिया कि pakistan जो है लेकिन उस रिलेटेड जो स्टेप्स है वो लेने पड़ेंगे, terrorism financing को रोकने के लिए जो स्टेप्स है वो लेने पड़ेंगे। तो ये चीज़ आप लोग कह सकते हो कि एक बार बैकफुट पे कहना उतना ज़्यादा सही नहीं रहेगा, वही चीज़ रिपीट कर दी है usa ने, जबकि pakistan जो है वो बहुत ज़्यादा कुछ कह चुका था। pakistan ने कह दिया था कि ये जो इल्ज़ाम है ये बेसलेस है, को, कोई भी इसका आ, वो आप लोग कह सकते हो कि प्रूफ नहीं है, वन साइडेड है। और pakistan ने ये कहा था कि ये जो इस तरीके के statement है ना ये पॉलिटिकली मोटिवेटेड होते हैं, india द्वारा इनकरेज होते हैं और usa को इस चीज़ में पार्टनर होने से, इस तरह के, के statement को सपोर्ट करने से बचना चाहिए। तो ये था अब तक का रिस्पॉन्स दोनों कंट्री का। लेकिन अगर आप लोग pakistan के जो न्यूज़पेपर है, एक बहुत ही फेमस न्यूज़पेपर है pakistan का डॉन, आप लोग ने नाम सुना भी होगा पहले, उसका एक आर्टिकल देखो ना तो वो इस चीज़ से काफ़ी ज़्यादा आप लोग कह सकते हो कि जो फियर है pakistan का वो शो करता है। डॉन का ये कहना है कि ये usa और india का जो जॉइंट statement है इसके चलते एक बार फिर FATF का जो स्वॉर्ड है ये pakistan के गले पे लटक रहा है, यानी कि FATF के जो तलवार है वो pakistan के गले पे लटक रहा है। दरअसल सबसे पहले तो FATF होता क्या है ये मैं आप लोग को बता दूं, हो सकता है आप लोग को पता भी होगा, लेकिन आजकल ये जो टर्म है ना ये न्यूज़ में बहुत ज़्यादा बना हुआ है और आने वाले टाइम में भी ये न्यूज़ में आप लोग को काफ़ी ज़्यादा देखने को मिलेगा, इसीलिए इसके बारे में अच्छे से जानना आप लोग कह सकते हो कि एक बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी चीज़ है। FATF का फुल फॉर्म जो है वो है Financial Action Task Force। इसको फ्रेंच में अगर आप लोग देखोगे ना तो ग्रुप डी एक्शन फाइनेंशियर इस तरीके से कुछ इसको कहा जाता है फ्रेंच में। ये एक इंटर गवर्नमेंटल ऑर्गेनाइजेशन है जिसको 1989 में फाउंड किया था, इसलिए इसको स्टैब्लिश किया गया था, इसको स्टैब्लिश किया गया था मनी लॉन्ड्रिंग से लड़ने के लिए। 2001 के बाद इसका जो मैंडेट था उसको थोड़ा एक्सपेंड किया गया और terrorism financing जो है उसको भी इसमें इन्वॉल्व कर दिया गया। इसका जो ऑब्जेक्टिव है वो तो अब तक आप लोग समझ ही गए होंगे कि एक स्टैंडर्ड क्रिएट करना, कि एटलीस्ट इस लेवल के रूल्स रेगुलेशन रिस्ट्रिक्शन तो होने चाहिए किसी कंट्री में, terrorism financing हो गया या मनी लॉन्ड्रिंग हो गया, इसको रोकने के लिए। और ये FATF करता क्या है कि दो लिस्ट बना के चलता है, एक लिस्ट होती है ब्लैक लिस्ट और एक होती है ग्रे लिस्ट। इन दोनों ही लिस्ट में किसी कंट्री को अगर आप लोग कह लो कि वहाँ पर जो terrorism financing है उसको रोकने के लिए कोई काम नहीं किया जा रहा है, वहाँ पर terrorism financing या मनी लॉन्ड्रिंग जो है उसको खुलेआम वहाँ से किया जा रहा है, तो उसको ये ये ऑर्गेनाइजेशन जो है इस लिस्ट में डाल देती है। सबसे पहले उस कंट्री का नाम डाला जाता है ग्रे लिस्ट में। इस लिस्ट में तब डाला जाता है जब थोड़ा बहुत कुछ इस तरीके की चीज़ पाई जाती है और साथ ही साथ वो जो कंट्री है वो प्रॉमिस करती है FATF को कि हम इसको लेके एक टाइम बाउंड मैनर में एक्शन लेंगे इसको रोकने के लिए। ग्रे लिस्ट में डालने के बाद होता क्या है कि कंटिन्यूसली उस कंट्री पे मॉनिटर किया, किया जाता है FATF द्वारा, और इसको आप लोग एक तरीके से प्रिकर्सर समझ सकते ब्लैक लिस्ट में डालने से पहले, जिसमें डालने के बाद उस कंट्री पे सैंक्शन भी लग जाते हैं। अब होता क्या है कि चाहे ये ग्रे लिस्ट हो चाहे ब्लैक लिस्ट हो, थोड़ा और ज़्यादा लेवल पे ग्रे लिस्ट में थोड़ा ये होता है और ब्लैक लिस्ट में ज़्यादा ये होता है कि जैसे ही कोई कंट्री इस लिस्ट में जाती है तो उसके अंदर जो बिजनेसेस होते हैं वो धीरे धीरे खत्म होने लगते हैं। दूसरी कंट्री उनको सपोर्ट करती नहीं है, जो इन्वेस्टर्स होते हैं वो जल्दी वहाँ इन्वेस्ट करते नहीं है, उनको अपने ऊपर खतरा या फिर अपने जो पैसा है उसको लूज करने का खतरा, इस तरीके के बहुत सी चीज़ें वहाँ पर आ, जो होती है उससे वो डर के इन्वेस्टर जो होते हैं वहाँ पर इन्वेस्ट करना बंद कर देते हैं। डर की वजह से होता है क्या है कि इस कंट्री में धीरे धीरे जो बिजनेसेस होता है वो खत्म होने लगता है। ब्लैक लिस्ट में जब जाती है तो आप लोग कह सकते हो कि पूरी तरीके से एक्सक्लूजन हो जाता है इस कंट्री का इकोनॉमिकली। ग्रे लिस्ट में भी थोड़ा बहुत जो बिजनेसेस वो उमड़ता है। Pakistan आप लोग को पता होगा कि काफ़ी टाइम से जो ग्रे लिस्ट है उसमें बना हुआ था अक्टूबर 2022 में, यानी कि सात आठ महीने पहले ही आप लोग कह सकते हो कि इसको यहाँ से निकाला गया है। और उसके बाद भी ये कहा जाता है कि Pakistan ने जो शर्तें कही थी, जो FATF से आप लोग कह सकते हो कि एक्शन एग्रीड किए थे कि हम लोग ये ये एक्शन लेंगे, उसको इम्प्लीमेंट करने में काफ़ी ज़्यादा मक्कारी करता है। इस तरह के, के बहुत से आर्टिकल आप लोग को देखने को मिल जाएंगे ऑनलाइन, जिसमें इस चीज़ को कहा गया है कि Pakistan ये जो एक्शन, जो प्रोमिसेस किए थे FATF को, उसको ढंग से इम्प्लीमेंट नहीं करता है। तो चाहे ये इल्ज़ाम हो गए, चाहे usa और india दोनों के आप लोग कह सकते हो जॉइंट statement में Pakistan हो गया, FATF हो गया, इन दोनों का जिक्र एक, एक साथ आने से हो क्या रहा है कि जो इस तरीके की शंका है वो और भी ज़्यादा बढ़ती जा रही है कि Pakistan को हो सकता है फिर से ग्रे लिस्ट में इसमें डाल दिया जाए। और ये चीज़ कितना ज़्यादा नुकसान पहुंचा सकती है Pakistan को, इसको समझने के लिए मैं आप लोग को एक छोटा सा डाटा बताता हूँ, उससे बहुत हद तक जो पिक्चर है आपकी वो क्लियर हो जाएगी। दरअसल 2008 से लेके 2020-21 तक अगर आप लोग देखो ना, तो ऐसा बताया जाता है कि Pakistan ने लगभग 38 बिलियन यूएस डॉलर जो है वो लूज किया था टाइम टाइम पे जो ग्रे लिस्ट है उसमें रहने से। 2008 से 2021 तक ये मत समझ जाना कि Pakistan जो है वो लगातार ग्रे लिस्ट में बना हुआ था। सबसे पहले 2008 में इसको ग्रे लिस्ट में डाला गया था, फिर 2009 में इसको निकाल दिया गया था, 2012 से लेकर 2015 तक इसको इसमें डाल के रखा गया था, फिर 2018-19 से लेकर 2022 तक आप लोग कह सकते हो इसमें रखा गया था। तो केवल इन छोटे-छोटे पीरियड्स के लिए जो ये ग्रे लिस्ट में रहा था, उसकी वजह से होता क्या है कि जैसा कि मैंने आप लोग को बताया कि 38 बिलियन यूएस डॉलर जो है वो Pakistan ने लूज किया है इस टाइम में। और अगर ये डाटा आप लोग को छोटा लग रहा है तो मैं आप लोग को बता दूं कि आज के टाइम में Pakistan की जो टोटल जीडीपी है ना, टोटल उसकी जो इकोनॉमी का साइज है वो है अराउंड 370 से लेके 380 बिलियन यूएस डॉलर। यानी कि ये जो लॉस है Pakistan का 38 बिलियन यूएस डॉलर का, ये अकेले 10% ऑफ जीडीपी, आज की जो जीडीपी है Pakistan की, उसके बराबर है। तो आप लोग सोचो कि दोबारा इसको जो ग्रे लिस्ट है अगर उसमें डाल दिया जाता है और ऐसे टाइम पे ग्रे लिस्ट में डाल दिया जाता है जब इसकी इकोनॉमी की हालत हम सब जानते हैं कि बहुत ज़्यादा ख़राब है, तो इसका क्या असर होगा, इसमें आप लोग खुद ही अंदाज़ा इससे लगा सकते हो। लेकिन Pakistan को हम सब जानते हैं, instead of improving himself Pakistan क्या कर रहा है कि अब ये जो FATF है इसी पे सवाल उठा रहा है। इसी पे बहुत बार Pakistan की तरफ से ये जो उंगलियां है ये उठाई जा चुकी है कि FATF जो है ये पॉलिटिसाइज हो गया है बहुत ज़्यादा, इसमें कुछ कंट्री जो है उनका डोमिनेंस है, दबदबा है, उसके चलते इसको जो ग्रे लिस्ट में है उसमें डाल दिया जा रहा है। जबकि Pakistan से इनका जो कहना होता है उसके अकॉर्डिंग कि terrorism का कोई भी लेना देना नहीं है। दुनिया की कोई कंट्री terrorism इतना ज़्यादा नहीं फैलाती, terrorism को इतना ज़्यादा स्टेट पॉलिसी की तरह यूज़ नहीं करती जितना Pakistan यूज़ करता है।
लेकिन फिर भी pakistan इस तरीके के इल्ज़ाम लगाता है, खुद में सुधार करने की कोशिश नहीं करता और कहता क्या है pakistan की india के कहने पे usa जो है उस वो सऊदी को मना कर देता है कि pakistan के सपोर्ट में वोट मत करो, चाहे चाइना जो है उसके साथ india क्यूट प्रो क्यू कर देता है। क्यूट प्रो क्यू का मतलब होता है समथिंग फॉर समथिंग, यानी कि कुछ चाइना को दे के उसके बदले में कि आप pakistan को सपोर्ट मत करो, इसलिए pakistan जो है वो ग्रे लिस्ट में चला जाता है। तो इस तरीके के चीज़, इस तरीके के इल्ज़ाम FATF पे कि ये पॉलिटिसाइज हो गया है, pakistan काफ़ी टाइम से लगा रहा है। उसके अलावा देखो FATF जो है ना इसके अंदर अभी सैंतीस मेंबर है, लेकिन ऐसा नहीं है कि सिर्फ इन सैंतीस मेंबर के अंदर ही ये जो नज़र है वो रखता है कि यहाँ से terrorism financing या मनी लॉन्ड्रिंग जो है वो हो रहा है कि नहीं। इसके अलावा और भी बहुत सी कंट्री, सारी कंट्री आप लोग कह लो जहाँ से ये terrorism financing या मनी लॉन्ड्रिंग होती है उस पर यह नज़र रखता है, उसको वार्न करता रहता है कि आप इसमें सुधार करो नहीं तो आपके अगेंस्ट में एक्शन लिया जाएगा। लेकिन इसमें जो मेंबर हैं वो जैसा कि मैंने आप लोग को बताया सैंतीस मेंबर है, और ये सैंतीस मेंबर में यहाँ आप लोग देख सकते हो कि रशिया भी हुआ करता था वन ऑफ द मेंबर, लेकिन हाल में ही रशिया को इससे सस्पेंड कर दिया गया है। प्लस सिर्फ सस्पेंड ही नहीं किया गया है, साथ ही साथ रशिया को ग्रे लिस्ट या फिर ब्लैक लिस्ट में डालने की भी कोशिश की जा रही है। इसकी भी चर्चा हाल में चल रही है, जिसमें रशिया की तरफ से ये प्रेशर बनाया जा रहा है india पे कि वो इसको रोके, कुछ भी करके। रशिया कह रहा है कि इसको रोके, अपने डिप्लोमेटिक क्लाउड हो गया उसको इस्तेमाल करके या फिर उसकी जो वोटिंग पावर है उसको इस्तेमाल करके रशिया चाहता है india इसको रोके। और इसके लिए आप लोग कह सकते हो कि इनडायरेक्टली जो धमकी है वो भी दे रहा है रशिया कि हमारी जो ऑयल डील्स है, हमारी जो वेपन्स डील्स है, उन सब पे इसकी वजह से खतरा मंडरा जाएगा। तो अब इस चीज़ को आप लोग इस तरीके से देखो, रशिया और pakistan इन दोनों ही कंट्री पे अब ये जो FATF है इसने शिकंजा कसना या pakistan पे तो अभी शुरू नहीं किया है, लेकिन रशिया के लिए जो न्यूज़ है वो आ चुकी है। इस तरह की, की बातें काफ़ी टाइम से की जा रही है कि रशिया को जल्दी ही FATF की ग्रे लिस्ट या ब्लैक लिस्ट में डाला जाएगा। तो एक ही ग्रुप द्वारा अटैक किए हुए दो कंट्रीज जब होंगे तो इससे होगा क्या कि इन दोनों ही कंट्रीज के बीच में, रशिया और pakistan के बीच में दो चीज़ होगी। सबसे पहले तो ये दोनों ही कंट्रीज और ज़्यादा क्लोज आ जाएंगे और दूसरा ये दोनों ही मिलकर FATF जो है उसके अगेंस्ट में उंगली उठाएंगे, जिसकी वजह से जो क्रेडिबिलिटी है FATF की वो भी आप लोग कह सकते हो कि बहुत ही ज़्यादा खत्म हो जाएगी। इसके अलावा और कौन-कौन सी कंट्री FATF की ब्लैक लिस्ट में है उनको भी यहाँ पर आप लोग देख सकते हो। इसमें आपको ईरान मिल जाएगा, म्यांमार मिल जाएगा, नॉर्थ कोरिया मिल जाएगा। और ग्रे लिस्ट अगर आप लोग देखो ना तो इसमें तो आप लोग को लाइन से बहुत सी कंट्री मिल जाएंगी। कुछ कंट्री का इसमें होना आप लोग कह सकते हो कि बहुत ज़्यादा डाउट भी क्रिएट करेगा कि वियतनाम इसमें है, फिलीपींस इसमें है, इस तरीके की और भी कंट्री इसमें है, लेकिन pakistan को पता नहीं क्या सोच के इससे निकाल दिया गया है। तो ये सब जो आप लोग कह सकते हो कि इश्यूज है, इश्यूज है, ये लगातार मैं कहूँगा कि जो न्यूज़ है उसमें बना रहेगा। हो सकता है pakistan के अगेंस्ट में कल को फिर से कोई एक्शन लिया जाए, लेकिन अभी हम लोग कुछ इसके बारे में नहीं कह सकते। ऑफकोर्स जैसे ही इसके बारे में कोई न्यूज़ आएगी उस, उसके बारे में मैं आप लोग को अपडेट करूंगा। और अभी ये जो video है इसको हम लोग यहाँ पर करते खत्म। I hope video आपको अच्छा लगा होगा। इसे लाइक कमेंट शेयर सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। That's all, have a nice day, take care.